हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपके सामने एक और accounting concept लेके आई हूँ, वो है going concern concept. चलिए स्टार्ट करते हैं। आज इसको समझेंगे कि accounting concern concept क्या कहता है और इसके बारीकियों तक पहुँचेंगे, हम इसे अकाउंटिंग में क्यों इस्तेमाल करते हैं, चलिए देखते हैं। और अगर आप मेरे चैनल के नए व्यूअर हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अभी मेरे चैनल को subscribe करें, like करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं going concern concept को, इसका मीनिंग क्या कहता है। Going concern से हम इसे कह भी सकते हैं कि इसे चिंता की अवधारणा कह सकते हैं। चिंता की अवधारणा मीन्स चिंता का एक विषय होता है कंपनी के लिए कि एक लेखांकन शब्द है जिसके पास संसाधनों को निश्चित काल तक जारी रखने की एक आवश्यकता है जब तक कि यह एक विपरीत सबूत हमें प्रदान न करे। मीन्स कि अगर हमें ये कंपनी की क्षमता को दर्शाता है कि हमारे पास पर्याप्त राशि है कि नहीं है, कितना बचा है और कितना हमारे पास दिवालियापन से बच सकते हैं हम। तो यही एक बात है कि हम जब अपना बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो हम इस इसको सोच के नहीं करते हैं कि हम छः महीने में बंद कर देंगे। बिज़नेस कॉन्टीन्यूटी में रहेगा, continues to carry out its operation, इसके ऑपरेशंस जो है वो कैरी रहेंगे। कब तक? लॉन्ग पीरियड तक। Long period of time and would be would not be liquidated. जब तक हमारा बिल्कुल इसमें दिवालियापन नहीं दिखाई देगा, मीन्स हमारा को इतना लॉस हो चुका है कि हम हम उभर नहीं सकते, हम तब तक काम करते रहेंगे। इस मंशा से हम अपने कार्य को, बिजनेस को ओपन करते हैं। It assume that business will have a long life, वो लॉन्ग लाइफ चलता रहेगा and not close और be sold in the immediate future. वो जल्दी से जल्दी फ्यूचर में उसे हम नहीं कर सकते हैं बंद, ठीक है, ये हम सोच के चलाएंगे। अब हमारा जो है नेक्स्ट आता है कि इसका आ, क्यों इतना जरूर ज़रूरत पड़ती है कि हम क्यों इसे फॉलो करते हैं। This implies implies that business will not close और dissolve in future unless there is a clear evidence और क्लोजर। हम यही सोच के चलते हैं कि ये क्लियर करके चलते हैं हमारा बिजनेस जल्दी से जल्दी बंद नहीं करेंगे, इसको हम प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ बढ़ाएंगे और आगे की ओर बिजनेस को कैरी ऑन करेंगे फ्यूचर में देखते हुए। कॉन्टिन्यूटी के लिए हम इसको देख के चलते हैं कि हमारा ये बिजनेस हम लॉन्ग पीरियड के लिए करेंगे और इसकी कॉस्ट को एलोकेट और हम फ्यूचर पीरियड टाइम पीरियड की तरफ हम अच्छे से एलोकेट करके ही कॉस्ट को करेंगे कि हमारा फ्यूचर टाइम पीरियड इसको क्लियर कर दे। हमारी जो कॉस्ट है, जो हमारे को किसी को share डिबेंचर्स देना है या हमारी जो आउटसाइड पार्टीज हैं लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट जिनसे हम करना चाहते हैं, वो हम इसी बेसिस पे करेंगे कि हमारा जो है लॉन्ग टर्म में हम इसे चुका सकें। और हम high risk arising from delay in the payments, interest और लोन प्रिंसिपल्स को हम हाई रिस्क लेके हम क्लियर कर सकें। ये फंडामेंटल रूल जो है हमारा मैचिंग से करता है।
मैचिंग प्रिंसिपल को ध्यान में रखते हुए हमारा ये फंडामेंटल रूल बनता है और ये going concern concept को सिमिलर रहता है। If an entity will liquidate, तो जब ये लिक्विडेट हो जाता है तो भी हम ये कंपनी जो है will not cease to exist at the end of a period. हम इसको एंड ऑफ द पीरियड तक लेके जाते हैं और बीच में कभी भी हम इसको लिक्विडेट नहीं करते हैं। हम ये सोचते हैं कि हमारा बिजनेस जो है हाई रिस्क पे चल रहा है और हम इसको अभी क्लियर कर देंगे, ठीक है। और आशा करती हूँ कि आपको अब ये थोड़ा बहुत कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। और जो हमारी करंट असेट्स को इसको ध्यान में रखते हैं कि करंट असेट्स जो हैं will be converted to cash और कंज्यूम, हम नेक्स्ट बारह महीने में हम इसको कन्वर्ट कर देंगे। करंट असेट्स को भी हम करते हैं कन्वर्ट इसमें बारह महीने के अंदर। इसका पर्पस जो है प्रिंसिपल का यही कहलाता है कि हम अपनी असेट्स को क्लियर करके इसमें आ, सबका अमाउंट क्लियर करेंगे।
भविष्य के बारे में कोई भी निर्णय उस समय उपलब्ध जानकारी पर आधारित होता है जिस पर निर्णय किया जाता है। बाद की घटनाओं के परिणाम स्वरूप ऐसा परिणाम हो सकता है कि जो उस समय के निर्णय के साथ असंगत थे और जो उस समय उचित थे वो हमने लिया कि हमें अभी बंद कर देनी चाहिए कंपनी को थोड़े समय के लिए, या हमें ये एक रिस्क उठा लेना चाहिए। ये एक मैनेजमेंट बनाती है। ये जो होता है पिछला जो हमारी क्या रहे हैं हमारी चिंता के आंकलन की परिस्थितियों में उचित नहीं था, वो हमको किस तरीके से उभारने हैं वो चीज़ें हमें देखनी होती हैं। क्या क्या चेतावनी संकेत देती है कि हमें कौन कौन से हमें स्टेप्स लेने चाहिए कि हमें कंपनी बंद करनी चाहिए। कंपनी द्वारा सामना की गई प्रतिस्पर्धा के स्तर में वृद्धि हो गई, हमने हाई रिस्क ले लिया है, इसके उत्पादों की मांग में भारी गिरावट हो गई है, नए उत्पाद विकास में फिर से निवेश करने में विफल हो गए हैं, ठीक है। उपर्युक्त प्रशिक्षित वैज्ञानिक कर्मचारियों की भर्ती करने में हम कठिनाई महसूस कर रहे हैं कि हम और कर्मचारियों को नहीं ले सकते, या बैंक के साथ हम अपना लोन नहीं चुका पा रहे हैं, ओवरड्राफ्ट का उपयोग करके हमने संयंत्र और मशीनरी में महत्वपूर्ण निवेश कर रहे हैं। ये सब चीज़ें जो हैं हमारी संकेत देती हैं कि आपको अभी बैंक की अपनी कंपनी की ओर ध्यान देना है कि हम going concern करेंगे या नहीं करेंगे। ये चीज़ें हमारे को कौन बताएगा? आपका ऑडिटर बताएगा, आपका अकाउंटेंट बताएगा। जैसे कि पहले उल्लेख किया है, मैंने बताया है कि ये जो निर्धारित करने के लिए हम ऑडिटर को रखते हैं वो ये जिम्मेदारी नहीं है कि इकाई लेखांकन के आधार पर आपके going concern पर अपने वित्तीय विवरण को तैयार कर सकती है। वो केवल वो प्रबंधन की जिम्मेदारी होती है मैनेजमेंट की कि आपने किस तरीके से किस लेवल से आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाया है, और ऑडिटर जो है एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि आपने ये सही बनाया है, ठीक है। आशा करती हूँ कि आपको ये going concern concept अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आप मेरे वीडियो को like करें, share करें। Thanks for watching my channel, और मैं दूसरी वीडियो के साथ एक बार फिर आपके सामने आऊँगी। थैंक्स।